नमस्कार दोस्तों, मरने के बाद की गई तारीफ और दिल दुखाने के बाद मांगी गई माफी, इन दोनों का कोई महत्व नहीं होता। नमस्कार दोस्तों, राधे राधे, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Aadhunik Manee Mantra में। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं मिथुन राशि वालों की। मिथुन राशि वालों का पाँच जुलाई दिन बुधवार कैसा रहने वाला है, उन्हें आने वाले समय में किन किन चीज़ों से सावधान रहना होगा और मिथुन राशि वालों को आने वाले समय में वह कौन कौन सी खुशखबरी मिलने वाली है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि मिथुन राशि वालों का पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा, उनका बिजनेस व्यापार कैसा चलेगा, प्रेम संबंध कैसे रहेंगे और साथ ही साथ उनका स्वास्थ्य कैसा रहेगा। दोस्तों अगर आपकी भी मिथुन राशि है और आप जानना चाहते हैं आज का संपूर्ण राशिफल, तो इस वीडियो को पूरा अवश्य देखें। दोस्तों आज बुधवार है, भगवान गणेश जी का वार है, इसलिए कमेंट बॉक्स में ओम गणपतये नमः अवश्य लिखें, वीडियो को लाइक करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑल को ऑन जरूर करें। चलिए दोस्तों आज के पंचांग को जान लेते हैं। आज का पंचांग है पाँच जुलाई दो हज़ार तेईस, दिन बुधवार। आज की तिथि है द्वितीया। आज का नक्षत्र है श्रवण नक्षत्र। सूर्योदय पाँच पचास ए एम, सूर्यास्त सात बारह पी एम। सूर्य राशि सूर्य मिथुन राशि पर है। अभिजीत मुहूर्त आज नहीं है। आज का चाणक्य विचार। भले ही आपको आचार्य चाणक्य की नीति और विचार थोड़े कठोर लगे, लेकिन ये कठोरता ही जीवन की सच्चाई है। भागदौड़ भरी जिंदगी में आप इन विचारों को नजरअंदाज ही क्यों ना कर दें, लेकिन ये वचन जीवन की हर कसौटी पर आपकी मदद करेंगे। आचार्य चाणक्य ने अपनी नीति में विवाह, गृहस्थी, मनुष्य के जीवन के लेकर कई अहम बातें बताई हैं। ऐसे में आज हम आचार्य चाणक्य के इन्हीं विचारों में से एक और विचार का विश्लेषण करेंगे। आचार्य चाणक्य के अनुसार पत्नियां कभी भी अपने पत्नी से पति से कुछ बातें शेयर नहीं करती हैं। आइए जानते हैं कौन सी हैं वो बातें। चाणक्य के अनुसार महिलाएं अपने पति से अपने पूर्व प्रेमी के बारे में नहीं बताती हैं, क्योंकि पति बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं कि उनकी पत्नी के जीवन में उनसे पहले कोई था। चाणक्य जी का कहना है कि ज्यादातर शादीशुदा महिलाएं अपने सीक्रेट क्रश के बारे में अपने पति को नहीं बताती हैं। औरतों को घर की लक्ष्मी कहते हैं। अगर उसके पास थोड़े भी पैसे होंगे तो उसमें से वो कुछ ना कुछ जरूर बचा कर रखेंगी और जब कभी भी घर या पति के सामने आर्थिक संकट की स्थिति पैदा होती है तो पत्नी के बचाए पैसे ही पति के काम आते हैं। पत्नियां ये बचत अपने पति से छिपा कर रखती हैं। चाणक्य नीति कहती है कि पत्नियां कभी भी अपने पति से शेयर नहीं करती कि वो कैसा रोमांस चाहती हैं और उनकी क्या इच्छा है। अक्सर महिलाएं किसी न किसी तरह की छोटी या बड़ी बीमारियों से परेशान रहती हैं, लेकिन पत्नी जल्दी अपनी बीमारी के बारे में भी अपने पति को नहीं बताती हैं। पत्नी को लगता है कि बेवजह पति परेशान होंगे। आचार्य चाणक्य कहते हैं कि ज्यादातर महिलाएं किसी न किसी को मन ही मन पसंद करती हैं, लेकिन इस राज को वह किसी के सामने खोलना नहीं चाहती हैं। दोस्तों यदि चाणक्य नीति अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। चलिए मित्रों आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं आज का मिथुन राशिफल। आज दिक्कतों का तेजी से मुकाबला करने की आपकी क्षमता आपको खास पहचान दिलाएगी। जीवन साथी के किसी अचानक काम की वजह से आपकी योजनाएं बिगड़ सकती हैं। आर्थिक तौर पर बेहतरी के चलते आपके लिए जरूरी चीजें खरीदना आसान होगा। परिवार और बच्चों के साथ बिताया गया समय आपको फिर ऊर्जा से लबरेज कर देगा। पारिवारिक जिम्मेदारी आपकी बढ़ सकती है। माता पिता का सहयोग आपको मिलेगा। पैतृक व्यवसाय में हिस्सेदारी मिल सकती है। आज आपको अपने क्रोध पर काबू रखना होगा। आज आपके क्रोध से आपके बने हुए काम बिगड़ सकते हैं और आज किसी से पैसों का व्यवहार ना करें।
प्रेम संबंधों को लेकर आज सितारे आपके पक्ष में रहेंगे, इसलिए आज का दिन आप अपने हिसाब से व्यतीत करें। परस्पर एक दूसरे का साथ पाकर समय कहाँ फुर्र हो गया आपको आज पता ही नहीं चलेगा। प्रेमी के साथ एक बेहतरीन शाम गुजारेंगे। आज के दिन भाग्य आपका पूरा साथ देगा। आपके सारे पुराने काम पूरे होंगे। आपके मन में किसी काम को लेकर थोड़ी परेशानी हो सकती है, लेकिन जल्द ही परेशानी दूर हो जाएंगी। आज आप अपने बिजनेस के लिए नई योजनाएं बना सकते हैं। सामाजिक कार्यों से आपके पड़ोसी आपकी तारीफ कर सकते हैं। आपके शादी का प्रपोजल भी आज आ सकता है। परिवार में खुशनुमा माहौल बना रहेगा। आज किसी कन्या को गिफ्ट दें, परिवार में सुख समृद्धि बढ़ेगी। ध्यान और योग न केवल आध्यात्मिक तौर पर बल्कि शारीरिक तौर पर भी आपके लिए फायदेमंद साबित होंगे। आपकी मनोकामनाएं दुआओं के जरिए पूरी होंगी और सौभाग्य आपकी तरफ आएगा और साथ ही पिछले दिन की मेहनत भी रंग लाएगी। विद्यालय का काम पूरा करने के लिए बच्चे आपसे मदद ले सकते हैं। गलतफहमी के चलते आपके और आपके प्रिय के बीच थोड़ी दरार पड़ सकती है। आपको याद रखना चाहिए कि प्यार में भी संजीदगी की जरूरत होती है और इसे हल्के में नहीं लेना चाहिए। अन्य दिनों की अपेक्षा आज आपके सहकर्मी आपको अधिक समझने की कोशिश करेंगे। आज आपको कोई सकारात्मक समाचार मिल सकता है। आपके श्रेष्ठ प्रदर्शन के लिए आप तैयार रहें। आपको किसी प्रकार के बदलाव आज करने पड़ सकते हैं, लेकिन ये बदलाव आपके लिए सही निर्णय ही साबित होंगे। वित्तीय कार्य निपटाना और नए निवेश से आज आपको लाभ हो सकता है। आजीविका के क्षेत्र में परिवर्तन भी देखने को मिलेगा। राजकीय कार्यों में लाभ होगा। व्यवहार कुशलता से समस्या का समाधान होगा। वाहन संभल कर चलाएं। अधूरे कार्य पूरे होंगे। जीवन साथी से संबंधों में मधुरता आएगी। महत्वपूर्ण कार्यों में लापरवाही ना करें। कार्यस्थल पर सहकर्मियों का सहयोग आपको मिलेगा। आज का दिन धार्मिक कार्यों में बीतेगा। किसी धार्मिक स्थान पर आप घूमने जा सकते हैं। आपको रोजगार के उचित अवसर प्राप्त होंगे। परिवार के साथ विदेश का प्लान बन सकता है। घर में खुशियों का माहौल रहेगा। लवमेट के साथ कहीं बाहर जाने की योजना भी बन सकती है। आज आपके व्यापार में दो गुना वृद्धि होगी। आपको पिता से सरप्राइज मिल सकता है। भाइयों के साथ रात का डिनर करने बाहर जा सकते हैं। आज गणेश जी को हरे रंग का कपड़ा चढ़ाएं। तरक्की के नए रास्ते खुलेंगे। ऐसी गतिविधियों में संलग्न रहें जो आपको सुकून दें। आपके खर्चे बजट को बिगाड़ सकते हैं, इसलिए कई योजनाएं बीच में अटक सकती हैं। शाम का वक्त दोस्तों के साथ बिताना दिलचस्प तो रहेगा ही, साथ ही छुट्टी साथ बिताने की योजनाओं पर भी चर्चा हो सकेगी। अपने मनमौजी बर्ताव पर काबू रखें, क्योंकि आपकी दोस्ती को बर्बाद कर सकती है। अचानक रचनात्मक काम में लगे लोगों के लिए सफलता आती हुई दिखाई दे रही है। उन्हें वह शोहरत और पहचान मिलेगी जिन्हें उन्हें जिसकी उन्हें एक अरसे से तलाश थी। ऐसी जानकारियों को उजागर ना करें जो व्यक्तिगत और गोपनीय हो। अगर आपने अपने जीवन साथी पर क्रोध किया है तो आपको तुरंत प्रतिक्रिया मिल सकती है, इसलिए खुद पर काबू रखें। आज आलस्य को त्याग कर कार्यों को समय पर करने से सफलता प्राप्त होगी। सोच समझकर व्यय करें। आज स्वजनों और स्नेहीजनों के साथ मतभेद खड़े हो सकते हैं। परिणाम स्वरूप घर में विरोध का वातावरण उपस्थित होगा। अपने काम के लिए दूसरों पर दबाव ना डालें। दूसरे लोगों की इच्छाओं और दिलचस्पियों पर भी गौर करें, इससे आपको दिली खुशी हासिल होगी। यात्रा संभव है। ऑफिस के सहकर्मी और बड़े अधिकारी आपके कार्य से संतुष्ट और खुश रहने के योग बन रहे हैं।
न कोई भी नया काम शुरू करने जा रहे हैं तो उसमें भी लाभ होने का अच्छा सहयोग है। रुके हुए और सोचे हुए काम पूर्ण होने लगेंगे। आज का आपका दिन अच्छा रहेगा। दोस्तों के साथ किसी लॉन्ग ड्राइव पर भी जा सकते हैं। आज किसी नए व्यवसाय में पैसा लगाने से आपको दोगुना लाभ हो सकता है। आप नई जमीन लेने की सोच रहे हैं तो आज खरीद सकते हैं, इससे आपको भविष्य में फायदा होगा। ऑफिस में किसी जरूरी काम को पूरा करने में आपको पिछली कंपनी का अनुभव काम आएगा। सुबह सूर्य के सामने ग्यारह बार ओम का उच्चारण करें, स्वास्थ्य लाभ के लिए अच्छा रहेगा। पीने की आदत को अलविदा कहने के लिए बहुत ही अच्छा दिन है आज। आपको समझना चाहिए कि शराब सेहत की सबसे बड़ी दुश्मन है और ये आपकी क्षमताओं पर भी कुठाराघात करती है। पैसे कमाने के नए मौके मुनाफा देंगे। एक दूसरे का नजरिया समझकर व्यक्तिगत समस्याएं सुलझाएं, इसे औरों के सामने ना लाएं, नहीं तो बदनामी हो सकती है। आज आप महसूस करेंगे कि आपकी जो प्यार की दुनिया है वो कुछ अलग है। आपके लिए प्यार दुनिया में हर मर्ज की दवा है। सहकर्मियों और कनिष्ठों के चलते चिंता और तनाव के क्षणों का सामना करना पड़ सकता है। आज किसी नए कार्य का प्रारंभ ना करें और क्रोध एवं आवेश में वृद्धि ना आए, इसका तो ध्यान रखें। आर्थिक तौर पर सुधार के चलते आप आसानी से काफी वक्त से लंबित बिल और उधार चुका सकेंगे। जरूरत से ज्यादा वक्त व पैसा मनोरंजन पर खर्च ना करें। परिवार का सहयोग मिलेगा। आपका प्रबल आत्मविश्वास और आज के दिन का आसान कामकाज मिलकर आपको आराम के लिए काफी वक्त देंगे। आप पर लक्ष्मी जी की कृपा रहेगी। आर्थिक दृष्टिकोण से लाभ होगा। परिजनों के साथ रहकर आज आपको मानसिक दृष्टि से अत्यंत आनंददायी दिन लगेगा। आज आपके भावनाओं में बहने की उम्मीद थोड़ी ज्यादा है। आज का दिन अनुकूल रहेगा। आज नए दोस्त बनाने से पहले उसके बारे में पूरी जानकारी कर लें, उसे भली भांति समझकर दोस्ती का हाथ आगे बढ़ाएं। आज किसी अन्य पर भरोसा ना करें। पानी का सेवन करने से स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। अविवाहित लोगों को विवाह का प्रस्ताव मिलेगा। आज फर्नीचर खरीदना शुभ रहेगा। बिजनेस में साझेदारी सोच समझकर ही करें। साथ ही नई योजनाओं को लागू करने से लाभ होगा। आज संतान के प्रति विश्वास बढ़ेगा। गाय को गुड़ खिलाएं, आर्थिक स्थिति बेहतर रहेगी। सेहत से जुड़े कार्यक्रमों में फिर से शुरू करने के लिए अच्छा दिन है। दूसरों को प्रभावित करने के लिए जरूरत से ज्यादा खर्चा ना करें। जीवन और कामकाज में दूसरों के लिए एक आदर्श बने। कर्मजोशी और दूसरों की मदद की इच्छा के साथ मानवीय मूल्यों को खुद में संजोना आपको पहचान दिलाएगा। इससे आपके जीवन में अच्छा तालमेल पैदा होगा। आज ही लंबे वक्त से चले आ रहे झगड़ों को सुलझा लें, क्योंकि हो सकता है कि कल बहुत देर हो जाए। किसी भी तरह की साझेदारी करने से पहले उसके बारे में अपनी अंदरूनी भावना की बात जरूर सुनें। ऐसे लोगों से जुड़ने से बचें जो आपकी प्रतिष्ठा को आघात पहुंचा सकते हैं। रिलेशनशिप को लेकर मूड में उतार चढ़ाव रहेंगे। अभी भी कहीं ना कहीं वो मजबूती नहीं है जो प्रेम जीवन में रस भर दे। प्रेम को लेकर आप ज्यादा ही सेंसिटिव हो सकते हैं, जिससे नकारात्मक विचार आप पर हावी हो सकते हैं, इसलिए बैलेंस बनाकर चलना होगा।
दोस्तों बात करें आपके शुभ अंक की तो आपका शुभ अंक है आज नौ, शुभ रंग है लाल और मरून और उपाय पीपल की जड़ में तेल चढ़ाने से आर्थिक स्थिति बेहतर होगी। मित्रों इस वीडियो में दी गई जानकारी यदि आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और कमेंट्स में हमें अपने सुझाव अवश्य दीजिए। हम आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद। दोस्तों राधे राधे।